Honda BRV और CRV ने तो भारतिय बजार को अलविदा कह दिया है लेकिन आज हम बात करेंगे एक ऐसे Honda SUV के बारे में जिसने हमें कभी नमस्कार कहा ही नहीं Honda HRV या Honda Vezel इस compact SUV को अपने नए अफ्तार में यूरोप और जपान जैसे markets के लिए रिवील कर दिया गया है पिछले जिदरेशन को भारत में लॉंच करने की बाते तो हुई पर उस गाड़ी को Honda इंडिया ने लॉंच ना ही करना सही समझा नए मॉडल का डिजाइन काफी अलग है जहां पुरानी HRV डिजाइन वाइस क्रॉस ओवर जैसी कर्वी थी 2021 के मॉडल का डिजाइन और मस्किलर और कम से कम सामने से तो ज्यादा बॉक्सी है अब आपको स्टाइलिंग अच्छी लगे ना लगे ये तो कहना पड़ेगा कि लुक काफी क्लीन है और हॉंडा की दूसरे गाड़ोय से काफी अलग भी लगती है अज एक्सपेक्टेड, DRLs, Headlights और Tail Lights के लिए LEDs का इस्तिमाल किया गया है और Indicators भी DRLs के साथ इंटेग्रेट हुए है डिजाइन के लिए प्रेधना ली गई है हॉंडा के SUV E-Electric Car concept से अब HRV एक Electric SUV तो नहीं है लेकिन उस हॉंडा बैच के पीछे नीले हाइलाट को सिर्फ स्टाइल के लिए नहीं लगाया गया है इस SUV का पूरा नाम है हॉंडा HRV E-HEV यानि Hybrid Electric Vehicle वैसे तो HRV को सिर्फ 1.5 लिटर आईवी टक पेट्रोल लेंजिंग के साथ भी ओफर किया जाता है लेकिन इस SUV के साथ E-HEV Hybrid का उप्शन मिलता है जो विदेशी मार्केट्स में City और Jazz के साथ भी ओफर है इस सिस्टम में पेट्रोल एंजिंग को सपोर्ट मिलता है दो एलेक्ट्रिक मोटर से जिसे गाड़ी को Hybrid, Pure Patrol या Pure Electric मोट में भी चलाया जा सकता है और हाँ HRV को Front Wheel Drive और All Wheel Drive दोनों आप्शन्स मिलता है HRV के Features लिस्ट में Auto AC, Rear AC Vents, Free Standing Touchscreen और Honda City जैसा Part Digital Instrument Cluster शामिल है इनकी अलाबा Split Design Panoramic Sunroof, Hands-Free Powered Tailgate, Wireless Phone Charger, Touch-Based Interior Lighting और Previous Model की तरह Honda के Rear Magic Seats भी मिलता है Honda के Safety Sense फीचर जैसे Lane Assist, Adaptive Cruise Control, Pedestrian Detection and Avoidance भी इस Package में शामिल है इस साल HRV को Japan और अनेक European Markets में Launch किया जाएगा भारत में फिलाल इस गाड़ी के लिए कोई Launch Confirmation नहीं है इस सेग्मेंट में Volkswagen, Tigoon और Škoda कुशक जैसे Models को इस साल Launch किया जाएगा तो Honda इस सेग्मेंट को और समय के लिए नजर अंदाज ना करे यही हमारी उमीद है वीडियो पसंद आया हो तो शेर जरूर करे और वीडियो शॉट और स्वीट चाहिए या डीटेल सभी के लिए सब्सक्राइब बटन अभी एक्टिवेट कर दीजे यही है करें जाएब बटन सबस्क्राइब जाएब और समय करें